Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग जानेंगे रूट्स के रूट के बारे में। जैसा कि मैंने बताया था कि किसी भी प्लांट के पार्ट्स होते हैं, डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, तो उसमें रूट भी एक प्लांट का पार्ट है, ठीक है। तो ये व्हाट इज़ रूट, सबसे पहले मैं बताऊंगी कि रूट होता क्या है। What is root? The part of the plant remains under the soil is called root. यानी कि जो पार्ट, प्लांट का जो पार्ट सॉइल के अंदर होता है उसे रूट कहते हैं। The root is an important part of the plant because it fixes the plant firmly in the soil and absorb nutrition. यानी कि ये वो पार्ट है प्लांट का जो कि, अम, ये, अ, प्लांट, अ, सॉइल के अंदर होता है और फिक्स करता है प्लांट को और, अ, प्लांट के लिए न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करता है। और ये देखिए, मैं आपको एक रूट का एक दिखा रही हूँ। ये हमारा है रूट, ठीक है। ये प्लांट है और ये है रूट, ठीक है। और इस रूट को आप देख सकते हैं कि ये इसमें मिट्टी अभी भी लगी हुई है और ये रूट जो यही है वो चीज़ है जिसकी वजह से प्लांट सॉइल में फिक्स होता है, ठीक है। तो इसे हम रूट कहते हैं। नेक्स्ट है फंक्शन ऑफ रूट। ये होता है anchorage of the plant, again first होगा, और सेकंड होगा absorption of water and dissolve minerals and conduct conduction of these to system. यानी कि मैंने जो मैंने पहले, पहले बताया कि anchorage of plant, that plant को फिक्स करता है सॉइल में, और absorption of water and dissolve minerals and conduction of these to the system, जो भी मिनरल्स और वाटर को वो एब्जॉर्ब करता है, अ, मिट्टी से या सॉइल से, उसे वो स्टेम तक पहुंचाता है, स्टेम के डिफरेंट पार्ट तक पहुंचाता है, जो कि यूज़फुल होता है प्लांट के ग्रोथ के लिए। अब हम जानेंगे types of root. Types of यानी कि रूट के भी टाइप्स होते हैं, जैसे Taproot, Fibrousroot, Adventitiousroot. यानी Taproot, ये तीन टाइप होते हैं, Taproot, Fibrousroot and Adventitiousroot. यहाँ जो मैं आपको रूट दिखा रही हूँ ये Taproot है। Taproot, इसमें Taproot जो होता है ये बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है। जैसे कि मैंने आपको ये रूट दिखाया, ठीक है, ये रूट मैंने आप, मैं आपको दिखा रही हूँ, तो ये Taproot ही है। ये क्या है? ये Taproot है। तो इसमें जो मैं दिखा रही हूँ यहाँ पर ये रूट है, इसमें जो पहला जो फर्स्ट यहाँ पर जिस जहाँ से रूट निकलता है, यानी कि जो हमारा बेसिकली होता क्या है कि सीड से रूट निकलता है, जो नीचे की तरफ होता है सनलाइट के अगेंस्ट जाता है, जो सनलाइट की ओर जाता है उसे शूट कहते हैं यानी कि स्टेम कहते हैं, और जो सनलाइट के अगेंस्ट जाता है उसे रूट कहा जाता है। तो इस तरह से आप देख रहे हो कि ये जो दिख रहा है प्राइमरी रूट, यानी कि फर्स्ट रूट दिख रहा है, यानी कि यहाँ से रूट निकला है सीड के थ्रू, और यहाँ पर ये इसके साइड यहाँ पे ये सेकेंडरी रूट हो गया। ये क्या है? Secondary root. This is the secondary root, this is the secondary root. और ये इसके बाद इस, इस रूट के बाद जो थर्ड निकला है वो हमारा हो गया टर्शियरी रूट, यानी कि ये जो Taproot होता है ये थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, प्राइमरी रूट, सेकेंडरी रूट और टर्शियरी रूट। और बेसिकली ये जो Taproot होता है वो आपको जिस डाइकॉटिलिडन्स बोलते हैं, यानी कि बीज होते हैं जिसमें कि दो पार्ट होता है उसको डाइकॉट कहते हैं, और जिस बीज में एक पार्ट होता है उसे मोनोकॉट कहा जाता है। तो Taproot जो होता है वो बेसिकली डाइकॉट सीड से निकलते हैं, डाइकॉट, ठीक है, डाइकॉट सीड से निकलते हैं। और ये Taproot जो होता है वो थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, that is prime, primary root, secondary root and tertiary root. ये देखिए, ये जो मैं दिखा रही हूँ इस प्लांट में, ये प्लांट है, ठीक है, और इस प्लांट में देखिए ये जो है यहाँ पर दिख रहा है, ये हमारा है प्राइमरी रूट, ये है प्राइमरी रूट, और इसमें ये यहाँ पर जो दिख रहा है ये है हमारा सेकेंडरी रूट, और इस सेकेंडरी रूट से जो छोटे छोटे रूट्स निकल रहे हैं ये हमारे पास इसको कह लेंगे टर्शियरी रूट, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा क्या है, Taproot, ये क्या है, Taproot. दूसरा है Fibrousroot. दूसरा क्या है, Fibrousroot. ये Fibrousroot जो है इसमें, ये भी जब निकलता है इसमें से तो ये फाइबर्स की तरह रूट दिखते हैं, मतलब एक पतले पतले से स्ट्रैंड्स टाइप के दिखाई देंगे, इस तरह के रूट होते हैं, इसको Fibrousroot कहा जाता है। ये बेसिकली आपको घास में दिख जाएगा। और वो जो Taproot होता है वो आपको सरसों के पौधे में, मस्टर्ड प्लांट जो मैंने आपको दिखाया था उसमें हो सकता है, और किसी भी डाइकॉट प्लांट यानी चने के प्लांट में हो सकता है, या सरसों का मैंने जो बताया मस्टर्ड प्लांट में हो सकता है, तो वो सब डाइकॉट्स में आते हैं। और यहाँ पर जो ये जो है ये मोनोकॉट सीड, यानी कि जिसमें सिंगल एक ही पार्ट होता है सीड का, आ, उसे मोनोकॉट कहा जाता है। और बेसिकली उससे इस तरह के Fibrousroot ही निकलते हैं। जैसे आप देख लो, मेरे पास एक घास है जो आपको मिल जाएँगे रास्ते में कहीं पर भी, साइड रोड साइड में मिल जाते हैं। इसको ये जो घास होता है इसमें आप देखेंगे जब इसको उखाड़ेंगे आप तो यहाँ पर देखेंगे हल्के हल्के पतले पतले से स्ट्रैंड्स दिख रहे हैं, दिख रहे हैं ना, ये देखो ये स्ट्रैंड्स दिख रहे हैं पतले पतले, इसमें कोई बेसिकली एक मोटा कोई रूट नहीं दिख रहा है, सिर्फ पतले पतले स्ट्रैंड्स हैं। This is called Fibrousroot.
ये है फाइब्रस रूट। तो ये आपके कभी भी आप, अगर आप बाहर निकलो या रोड साइड में जाओ तो अभी कभी भी इसको आप निकाल कर देखोगे तो इसके रूट आपको दिखेंगे। This is the and this is the root of fibrous, मतलब जिस तरह का रूट दिख रहा है ये फाइब्रस रूट है। ओके, और जो थर्ड टाइप ऑफ रूट है वो एडवेंटिशियस रूट कहलाता है। एडवेंटिशियस रूट बहुत तरह के होते हैं और बहुत टाइप के होते हैं। जो मैंने आपको भी दिखा रही हूँ पिक्चर, ये बेसिकली शुगर केन का पिक्चर है। मतलब जो रूट जो होता है ये एडवेंटिशियस रूट जो है बहुत, ये भी एक फाइब्रस रूट की तरह ही होता है, लेकिन ये रूट कहीं से भी निकल सकता है। मतलब नोड, जैसे कि हमारा स्टेम है, ठीक है, शुगर केन क्या होता है, स्टेम होता है, और यहाँ पर जो साइड्स में दिख रहे हैं ये रूट है, और ये रूट किसी, इस, इसके निकलने का कोई पर्पस होता है, रूट के निकलने का पर्पस होता है। अगर ये जो शुगर कैन है ये बहुत ही लंबा सा प्लांट होता है, बहुत लंबा सा प्लांट रहता है, उसमें ये आ, आ, पत्ते होते हैं, फिर आ, बहुत ही पत्ते बहुत काफ़ी ऊपर होते हैं और बहुत ही लंबा सा प्लांट होता है। तो उसमें क्या होता है कि रूट को सहारे की ज़रूरत, ये प्लांट को सहारे की ज़रूरत होती है, और प्लांट को सहारा देने के लिए, मैकेनिकल सपोर्ट देने के लिए ये रूट्स डेवलप होते हैं। ठीक है, ये देखो यहाँ पर ये जो रूट दिख रहा है ये एडवेंटिशियस रूट है, क्योंकि ये जो क्या कर रहा है, ये क्यों हो रहा है, क्योंकि इसे उस प्लांट को एक सपोर्ट देना है ग्रो करने के लिए, क्योंकि ये प्लांट बहुत लंबे होते हैं, और क्योंकि ये अगर सिर्फ सिर्फ नीचे फिक्स प्लांट प्लांट जो होता है नीचे के फिक्स होता है और वो फाइब्रस रूट की तरह ही ऐसे पतला पतला होता है, तो उसे सपोर्ट खड़े रहने के लिए ये क्या करता है, ये इस तरह के रूट्स डेवलप करता है और ये एडवेंटिशियस रूट कहलाता है। ये एडवेंटिशियस रूट बहुत ही तरह के होते हैं, इनमें बहुत सारे मॉडिफिकेशंस पाए जाते हैं, जिसके बारे में आपको मैं बताने वाली हूँ और बताऊंगी। अभी मैं आपको एक प्लांट दिखा रही हूँ, ये देखो, ये रहा, देखो ये जो है ये ये एक तरह का क्रीपर है, ठीक है। ये देखो, ये जो दिख रहा है ना, ये ये सारे रूट्स है, ये इंटरनोड्स, ये इंटरनोड्स हैं और ये प्लांट का नोड है, और यहाँ से जो ये रूट निकल रहा है ये इसको कहेंगे ये एडवेंटिशियस रूट। ये क्यों निकल रहा है, क्योंकि ये क्रीपर है और इसे आगे ग्रो करने के लिए ये रूट की ज़रूरत होती है, इस रूट की ज़रूरत होती है, इसलिए ये कहलाता है एडवेंटिशियस रूट, और ये सपोर्ट करता है इसको आगे ग्रो करने के लिए। That's what is called adventitious root. Adventitious root के स्टोरेज टाइप भी होते हैं, वो मैकेनिकल सपोर्ट भी देता है। तो ये बहुत तरह के रूट्स एडवेंटिशियस रूट में होते हैं, जिन्हें मैं आपको बताऊंगी। नेक्स्ट हम लोग आते हैं मॉडिफिकेशन ऑफ Taproot में। मॉडिफिकेशन यानी कि Taproot हम लोग ने जाना, जिसमें हम लोगों ने जाना है कि उसमें प्राइमरी प्राइमरी और सेकेंडरी प्राइम, इसका जो डिवीजन होता है वो प्राइमरी होता है root, primary root, secondary root और टर्शरी रूट में वो डिवाइडेड होता होता है। <coughs> सॉरी।
और इसमें जो, इसका जो मॉडिफिकेशन है वो फर्स्ट है Fusiform, Conical फॉर्म और Napiform. Fusiform में क्या होता है, ये हमारा जो मैं दिखा रही हूँ यहाँ पे, ये बे-, ये बेसिकली पिक्चर आप पहचान पा रहे होंगे, जिससे कि रेडिश, ये किस चीज़ का पिक्चर है, ये है रेडिश का। और ये सारे जो मॉडिफिकेशंस होते हैं Taproot में, ये बेसिकली होते हैं स्टोरेज ऑफ फूड की वजह से, यानी कि जो हमारा फूड बनता है प्लांट में वो आकर रूट में जमा हो जाता है, वो आकर क्या होता है, रूट में जमा हो जाता है, और इसलिए इनके रूट्स जो होते हैं वो इस तरह से फूल जाते हैं और फूल करके different types of Taproot के फॉर्म्स का, अम, डेवलपमेंट करते हैं। <clears throat> ओके, फर्स्ट है Fusiform. अब ये Fusiform, Conical और Napiform में डिफरेंस क्या होता है? Fusiform क्या होता है, इसमें जो होता है ये इसका जो मिडल पार्ट होता है ये थिक होता है, और ये जो, अ, इसका जो, अ, नीचे का पार्ट और ये ऊपर का जो पार्ट होता है वो होता है, अ, बहुत स्लाइटली, अम, सिकड़ा हुआ होता है, यानी कि कम होता है, तो इसलिए इसे कहते हैं Fusiform, यानी कि ये मिडल में थिक होता है और ऊपर की तरफ में काफ़ी नैरो जैसा होता है, इसलिए इसे Fusiform कहते हैं। और ये है Conical। Conical that means कि कोन, कोन के जैसा होता है, यानी कि ऊपर में ये का, इसका जो पह-, ऊपर का पार्ट होता है ये काफ़ी ब्रॉड होता है और नीचे का पार्ट अचानक से नैरो हो जाता है और ये कोन की तरह दिखता है। That's what it is called Conical। ये Conical कहलाता है और बेसिकली ये पाया जाता है गाजर यानी कि कैरेट में। और ये जो Fusiform होता है वो होता है, अ, मूली में पाया जाता है और ये गाजर में पाया जाता है। और नेक्स्ट जो हमारा दिखा रही हूँ मैं Napiform, ये जो है ये पाया जाता है शलगम, ठीक है, ये पाया जाता है टर्निप या शलगम में। इसका जो ये बस ये जो Napiform है ये, अ, अ, टॉप की तरह दिखता है, यानी कि लट्टू देखा है आप लोगों ने, हाँ, ये वैसे ही दिखता है क्योंकि इसका, इसका जो ऊपर का पार्ट है वो काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड होता है और नीचे का अचानक से फूलता हुआ जा करके एकदम बिल्कुल गोल सर्कल सा होता हुआ नीचे जा करके स्लाइटली एकदम, आ, अम, ये, आ, काफ़ी नैरो हो जाता है, जिसकी वजह से इसका जो, आ, आ, ये जो होता है वो Napiform इसको कहते हैं। और इस तरह का ये टॉप की तरह दिखाई पड़ता है, ये लट्टू की तरह दिखाई पड़ता है, इसलिए इसको कहते हैं Napiform। तो ये जो मैंने अभी दिखाया आपको ये है मॉडिफिकेशन ऑफ Taproot. कौन कौन सी चीज़ें हो गई इसमें, Fusiform, Conical and Napiform। Next हम लोग डा-, जानेंगे मॉडिफिकेशन ऑफ Adventitiousroot। जो हमने एडवेंटिशियस Fibrousroot का कोई मॉडिफिकेशन नहीं होता क्योंकि उसमें वही बस होता है एक, आ, स्लाइटली उसमें बस फाइबर्स जैसे रूट होते हैं, लेकिन मॉड-, मैंने जैसे बताया था कि Adventitiousroot के काफ़ी सारे मॉडिफिकेशन होता है। पहला मैं बताऊंगी आपके for storage types, storage of food. Storage of food की वजह से काफ़ी सारे, अ, मॉडिफिकेशंस Adventitiousroot में होते हैं। पहला कहलाता है Tuberous। <clears throat> पहला कहलाता है Tuberous. इसमें इसके अंदर आता है स्वीट पटेटो। शकरकंद देखा आप लोगों ने? शकरकंद जो कि कभी-कभी हमारे पास आते हैं जब आ, आ, कोई भी फेस्टिवल होता है, और फेस्टिवल का ये बेसिकली फूड होता है जिसमें जब लोग फास्ट रखते हैं तो ये खाते हैं स्वीट पोटैटो। और इसके आजकल बाज़ार में चिप्स भी हैं, लोग बहुत, क्योंकि हमारे बहुत ही फाइब्रस होता है और बहुत ही हेल्दी होता है, इसे सब उसको यूज़ करते हैं। तो ये शकरकंद है जिसको हम, जिसका कि बॉटनिकल नेम मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि किसी भी प्लांट का बॉटिकल, बॉटनिकल नेम होता है, यानी कि बॉटनी यानी कि उसका अपना नाम होता है, जैसे कि हमारे अपने नाम होते हैं वैसे उसका भी नाम होता है। तो ये स्वीट पोटैटो जिसे हम शकरकंद आम भाषा में कहते हैं, लेकिन उसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो आइपोमिया बटाटा होता है। तो ये हमारे पास दिख रहा है, जो पिक्चर मैं दिखा रही हूँ ये है शकरकंद का पिक्चर। और ये जो पिक्चर है वो ये एक्चुअली जो रूट है, ये रूट है। शकरकंद क्या होता है? रूट होता है। और ये Adventitiousroot के अंदर आता है क्योंकि इसके अंदर again storage of food materials हो जाते हैं, तो ये क्या होता है, फूल जाता है और इसको कहते हैं Tuberous. ये मॉडिफिकेशन ऑफ Adventitiousroot के अंदर आएगा। पहला है स्वीट पटेटो यानी कि Tuberous रूट स्वीट पटेटो का। नेक्स्ट है Fasiculated रूट। इसमें देख रहे हो आप, ये भी रूट है, डिफरेंट टाइप का रूट है। इसमें देख रहे हो बहुत सारे जड़ ऐसे ही निकल रहे हैं, बिल्कुल गोल, काफ़ी कोन कोन जैसे इस तरह के जड़ निकल रहे हैं। ये बिल्कुल इस तरह के नहीं है, इसको कहते हैं Fasiculated रूट। और ये पाया जाता है डहेलिया। डहेलिया एक फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसमें बहुत अच्छे ये ठंड के दिनों में होता है और इसमें बहुत ही बड़े-बड़े से फ्लावर आते हैं। आपने कभी गार्डन अगर कभी आप जाओगे तो फिर देखना कि डहेलिया बेसिकली ठंड के मौसम में होता है और बहुत ही खूबसूरत होता है। और जब कभी अगर आपको मौका मिले तो उससे अगर आ, मतलब ये अगर आ, जैसे कोई भी प्लांट अगर सूख रहा हो तो उसको निकाल कर देखना कि इसके रूट इस तरह के आपको नज़र आएंगे। और इस, इस रूट को बोलते हैं Fasiculated रूट, क्योंकि ये काफ़ी इस तरह से फ्लावर की तरह ये काफ़ी गोल गोल सा बना होता है, इस तरह से कोन कोन की तरह बना होता है, इसीलिए कहते हैं Fasiculated रूट। नेक्स्ट आपको जो मैं दिखा रही हूँ ये है नॉड्यूलस रूट। नॉड्यूलस रूट जो होता है यानी कि इसके रूट के अंदर छोटे छोटे नोड्स पाए जाते हैं, इस तरह का नोड्स होता है, ठीक है। और ये नॉड्यूलस रूट जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी यूज़फुल होते हैं ये नॉड्यूलस रूट। ये नॉड्यूलस रूट आपको हल्दी में पाया जाता है और हल्दी में या कोई भी पीस वाले प्लांट में, peas that means leguminous plant, that's की दाल या चने के प्लांट जो होते हैं उसमें पाया जा सकता है। तो इस तरह के प्लांट्स का जब आप उसको ज़मीन से ऊपर निकालेंगे तो उसमें छोटे छोटे नोट्स दिखते हैं और उस नोट्स में होते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन के बैक्टीरियाज। अब आप बोलोगे नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या होता है, ये भी मैं आपको कुछ दिनों के बाद वीडियोस में बताऊंगी, लेकिन फिर फ़िलहाल थोड़ी सी जानकारी के लिए मैं बता रही हूँ कि इन नोट्स में नाइट्रोजन को कैच करने वाले बैक्टीरिया होते हैं, यानी कि जो हमारे एनवायरनमेंट में जो नाइट्रोजन अवेलेबल होते हैं उस नाइट्रोजन को ये इसमें जो बैक्टीरिया है वो इसे पकड़ लेते हैं, यानी उसे खींच लेते हैं और उस नाइट्रोजन को मिट्टी में मिला देते हैं, जिससे कि हमारे जो खेत की मिट्टी है वो काफ़ी उपजाऊ हो जाती है और उसमें फसल अच्छी होती है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि <clears throat> कभी भी आपको मौका मिले चने का प्लांट यानी कि जो या मटर के प्लांट, पीस के प्लांट, आपको अगर मन करे कभी आपको मौका मिले आप उसे उखाड़ कर देखना, जब आप उसे उन ज़मीन से निकालोगे तो उसमें छोटे छोटे नॉट्स नज़र आएंगे और ये नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए ज़िम्मेदार होते हैं, इसमें जो बैक्टीरियाज होते हैं। तो ये बहुत ही यूज़फुल प्लांट होता है और इस तरह के रूट को, ये रूट जो हमारे होते हैं इसको बोलते हैं नॉड्यूलस। क्या बोलते हैं इसको? नॉड्यूलस। और ये this is the modification of adventitious root. इसका एग्जाम्पल हो गया पीस और एक होता है साइप्रस रोटेडेंडस। इसका प्लांट मैं आपको भी दिखाती हूँ। ये जो प्लांट आप देख रहे हो ये है साइप्रस रोटेडेंडस का प्लांट। ये भी एक तरह का ग्रास ही है जो आपको रोड साइड में मिल जाएगा, कहीं भी मिल जाएगा। लेकिन इसके रूट में जो है वो नोट्स जो मैंने बताया अभी ये बहुत प्रोमिनेंट नहीं हुए हैं, ये काफ़ी अभी दिख रहा है कि ये फाइब एडवेंटिशियस रूट या फाइब्रस रूट की तरह दिख रहा है, लेकिन इसमें छोटे नो, जब ये प्लांट बहुत ही बड़ा हो जाता है तो इसमें छोटे नोट्स जो अवेलेबल होते हैं वो दिखने लगते हैं, ठीक है। और ये देखो, ये इसका ये रोटोडेंडस साइप्रस रोटोडेंडस का प्लांट है, इसमें इस तरह के फ्लावर होते हैं और ये भी काफ़ी, इसमें भी नोट्स पाए जाते हैं, काफ़ी सारे नोट्स पाए जाते हैं। तो ये हमारे पास जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये है साइप्रस रोटेडेंडस और इसका जो रूट आता है वो नॉड्यूलस रूट के अंदर आता है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास रूट का मॉडिफिकेशन है वो है मोनिलीफॉर्म। जैसे कि नाम से लग रहा है कि ये मोनिलीफॉर्म, that means ये माले की तरह होता है, यानी कि एक जगह से फूला होगा, फिर नेक्स्ट पार्ट इसका स्लाइटली नैरो होगा, फिर फूला हुआ जैसा होगा, सर्कल सा होगा, फिर ये नैरो होगा, फिर ये नेक्स्ट में ये नैरो सा होगा, फिर ये फूला हुआ जैसा होगा। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि ये माले की तरह दिख रहा है, that's why it's called moniliform. ये क्या दिख रहा है? माले की तरह। और ये आपको मिलेगा करेले के पौधे में। इसका जब करेले के पौधे को उखाड़ कर आप यानी ज़मीन से निकाल कर देखेंगे तो उस उसमें देखेंगे इसी तरह के रूट पाए जाते हैं। फ़िलहाल मेरे पास ये आम, आ, करेले का जो प्लांट अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं था तो मैं ला नहीं सकी। अगर आपके आसपास कहीं भी दिखता है करेले का प्लांट तो एक बार आप उसे निकाल कर देखना, तो उसमें देखिएगा कि इस तरह के रूट पाए जाते हैं। कभी कभी बहुत ही प्रोमिनेंट वो मॉडिफिकेशंस नहीं हो पाते हैं, लेकिन आप जब भी कभी निकाल के देखोगे तो कुछ पौधों में आपको इस तरह के मॉडिफिकेशंस दिख जाएंगे। और जो करेले का प्लांट होता है उसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो है होता है मेमोर्डिका। उसे मेमोर्डिका या हम लोग हिंदी में बोलते हैं करेला। तो इस तरह से हम देखते हैं कि हमारे पास बहुत सारे मॉडिफिकेशंस हैं एडवेंटिशियस रूट के। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, ये हमारे पास जो नेक्स्ट जो है वो एन्युलेटेड रूट, ठीक है, एन्युलेटेड रूट, ये है एन्युलेटेड रूट का एग्जाम्पल। ये इसको ये होता है इपिकाक, ये होता है इपिकाक एक पौधा है जिसमें इस तरह के रिंग्स जैसे पाए जाते हैं, एकदम बिल्कुल लगे हुए, इसमें कोई भी फाइबर्स फाइब्रस रूट जैसे स्ट्रक्चर नहीं होता, सिर्फ इसमें ये इस तरह का गोल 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 जैसा पाया जाता है, इसको एन्युलेटेड रूट कहते हैं। ये आपको इपिकाक, यानी इपिकाक भी एक प्लांट है जिसमें आपको मिलता है और ये मेडिसिनल प्लांट होता है क्योंकि इस इपिकाक का यूज़ दवाओं को बनाने में किया जाता है। बहुत सारे यूज़ हैं इसका, इसको बहुत ही इसको बहुत बहुत ही बड़े पैमाने पर इसको उगाया जाता है, इसको प्रोड्यूस किया जाता है ताकि इससे हम दवा बना सके। तो इसका बहुत ही, ये बहुत ही यूज़फुल रूट है और इसे इस तरह के रूट जब आप देखते हो तो ये बोलते हैं, इसको बोलते हैं annulated root. This is called annulated क्योंकि एनुअल जैसे होता है ना, इस तरह के देखो आप यहाँ पर से ऊपर से नीचे इस तरह से दिखा रहा है, इसे कहते हैं एन्युलेटेड रूट। तो ये जो मैंने आपको अभी दिखाए सारे जो जितने भी चीज़ें दिखाए ये एडवेंटिशियस रूट के मॉडिफिकेशंस थे। इसमें पहला था आपको मैंने बताया था Tuberous root, fasciculated root, nodulous root, moniliform root और एनुलेटेड रूट। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि ये हमारे पास इस आ, ये based on storage of food material adventitious root के ये सारे मॉडिफिकेशंस होते हैं। नेक्स्ट जो मॉडिफिकेशंस है वो तो है वो एडवेंटिशियस रूट का ही मॉडिफिकेशन है और ये होगा on the basis of mechanical support. यानी कि मैंने बताया जैसे कि ये adventitious root storage base based on the storage material उसके बेस पे बताया। अभी जो मैं बताने वाली हूँ ये है फॉर द मैकेनिकल सपोर्ट, यानी ये भी एडवेंटिशियस रूट ही है लेकिन ये मैकेनिकल यानी कि प्लांट को ग्रो करने के लिए सपोर्ट करने में यूजफुल होती है, मददगार होती है। तो first example for the mechanical support है वो प्रॉप रूट और ये आपको मिलेगा बरगद के पेड़ में, ठीक है, बनियान ट्री, इसको बोलते हैं बनियान ट्री और इसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो होता है फीकस बेंगालेंसिस, ठीक है। तो ये आपको आपने बरगद का पेड़ देखा होगा बाहर में, कभी आपको दिखा होगा, इसमें ये बहुत ही हमारे माइथोलॉजिकली बहुत ही हम बहुत ही इस, इसे हम बहुत ही पायस मानते हैं, यानी कि बहुत ही हम इसे पूजते हैं, इसकी पूजा भी की जाती है बरगद बरगद के पेड़ की। तो आप कभी-कभी देखोगे कि इस तरह का पेड़ जिसमें कि इस तरह से जो हवा में जो लटकते रहते हैं ये रूट्स होते हैं, ठीक है। ये जो मैं दिखा रही हूँ यहाँ पे ये रूट्स हैं।
ये, ये हमारा एडवेंटिशियस रूट ही है। और क्योंकि बरगद का पेड़ बहुत बड़ा होता है, बहुत ही बड़ा होता है, नीचे में रूट्स जितने होते हैं इसके, वो इसे, वो इसे खड़े रहने में यानी कि इसे फैलने में सब उतने सपोर्टिव नहीं होते हैं। अगर ये रूट्स नहीं होंगे तो ये पेड़ जो है वो गिर जाएगा, क्योंकि इसके नीचे के रूट काफ़ी अंदर तक नहीं जा पाते हैं। और इसे सपोर्ट करने के लिए, ये काफ़ी बड़े पौधे को सपोर्ट करने के लिए ये सारे रूट यहाँ से इसके स्टेम से, ये स्टेम यानी कि नोड्स, इंटर नोड से निकलते हैं और इस तरह से लहराते रहते हैं। और ये जो इंटर, ये जो रूट्स हैं वो ज़मीन में जा कर के, ज़मीन में चले जाते हैं और वहाँ पर जा कर के फिर न्यू प्लांट भी ग्रो करते हैं। तो इस तरह से ये जो दिख रहा है ये हमारा एडवेंटिशियस रूट है और ये बेसिकली किस चीज़ के लिए होता है, मैकेनिकल सपोर्ट के लिए। और ये जो लहराते हुए रूट्स दिखते हैं इसको बोलते हैं prop roots. And this is the, um, this is the part, this is the, um, part of, this is the, uh, form of, uh, adventitious root. तो फर्स्ट हमने देखा prop root for the mechanical support. Next है स्टिल्ट रूट। ये शुगर केन में पाया जाता है और आप भुट्टे का प्लांट यानी कि जी मेज़ यानी कि जो हमारे पास आप कॉर्न का जो प्लांट होता है उसमें भी आप देख सकते हो, क्योंकि कॉर्न का प्लांट भी वैसे ही पतला सा लंबा सा होता है। और ये आप देख रहे हो इसमें, इसमें आप देखो ये जो दिख रहा है इसमें आप देख सकते हो कि ये जो इसमें साइड्स में, ये साइड से वैसे ही लंबे लंबे रूट्स निकल रहे हैं, ठीक है, नोड से जहाँ तक ऊपर, जब तक इसे सहारा नहीं मिलेगा तब तक ये रूट्स को डेवलप करता रहेगा। यहाँ से मैं, जिसे मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये रूट्स को डेवलप करता रहता है। और इस तरह से आप देखो कि ये, आ, इसे स्टिल्ट रूट कहा जाता है। आप ये गन्ने के प्लांट में देख सकते हो, कॉर्न के प्लांट में देख सकते हो। और कुछ ऐसी जगह होती है जैसे कि, अ, कुछ प्लांट होते हैं जो कि दलदल, जहाँ पे मिट्टी गीली गीली सी होती है और वो उसमें, अ, सब बेसिकली वो बहुत ही कड़े जगह ज़मीन नहीं होती है जहाँ पे दलदली सी मिट्टी होती है, उसमें जो प्लांट्स होते हैं उसमें भी ये रूट बहुत ही दिख जाते हैं, क्योंकि उस प्लांट, क्योंकि उस तरह की ज़मीन में, आ, प्लांट, अ, जो है वो फिक्स होना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, इसलिए उसमें इस तरह से नोड्स, ये जो दिख रहा है ना, ये नोड्स कहते हैं, ये स्टेम का नोड्स हैं और इस नोड के से रूट्स निकलते रहते हैं ऐसे, ताकि वो प्लांट ज़मीन में अच्छी तरह से फिक्स रहे और वहाँ से एब्सॉर्प्शन और न्यूट्रिशन ले सके। और नेक्स्ट हमारे पास जो मॉडिफिकेशन है मैकेनिकल सपोर्ट के लिए वो है climbing root and then clinging root. Yes, climbing root and clinging root. Climbing root आपको मिल जाएगा, आपने मनी प्लांट देखा होगा, ठीक है, क्या देखा होगा, मनी प्लांट। या अगर आप देख सकते हो तो आपने देखा होगा कि, आ, पान का, पौधा, मनी प्लांट तो सबके घर में मिल जाता है। तो मनी प्लांट जब आप देखते हो तो उसमें इस तरह से जब वो ग्रो करता है तो उसके नोड से पतले पतले से रूट निकलते हैं, ठीक है। और वो क्या करते हैं, उसे किसी भी जिस सहा, जो भी हमने सहारा दिया होता है उसे उसे जकड़ लेते हैं, पकड़ लेते हैं। तो ये रूट्स बेसिकली ये भी मैकेनिकल सपोर्ट के लिए ताकि वो प्लांट अच्छे से ग्रो कर सके और रूट से जो साइड्स में जो भी उसे एरियल जो भी हवा में जो भी न्यूट्रिशन मिलता है वो उसको एब्जॉर्ब कर सके। ये जो हम यहाँ पर दिखा रहे हैं ये है क्लाइंबिंग रूट, इसे ही क्लाइंबिंग, ये जो देखते हैं ना पतले पतले से रूट, आप कभी मनी प्लांट देखना अगर आपके घर में अवेलेबल है तो मनी प्लांट देखना, और ये जो दिखेगा ये है क्लाइंबिंग रूट। यहाँ पर जो दिख रहा है ये है क्लाइंबिंग रूट, और ये पतले पतले से रूट होते हैं और ये बेसिकली किसी भी पतली इसका जिसका स्टेम बहुत पतला होता है, ये स्टेम देखो पतला पतला सा स्टेम है, और इसको सपोर्ट देने के लिए प्लांट को अच्छे से ग्रो करने के लिए ये रूट होते हैं, इसे बोलेंगे क्लाइंबिंग रूट। मैं आपको एक और प्लांट दिखाना चाहती हूँ जिसमें आप इस तरह के रूट पतले देख सकते हैं। मैं ऑलरेडी आपको दिखाया एडवेंटिशियस रूट की एग्जाम्पल में, लेकिन आप फिर से ये देखो, ये भी रूट है, ये भी क्लाइंब करने के लिए, यानी कि ये भी रूट इस तरह का जो दिखता है ये भी मैकेनिकल सपोर्ट के लिए है, है ना, ये जो रूट मैं दिखा रही हूँ। और ये देखो, ये भी हमारे पास एक प्लांट है, ठीक है। ये देखो पतले पतले से दिख रहे हैं, ये क्या होता है, ये रूट जब ये रूट क्या होता है बेसिकली ये जाके जब ग्रो करते हैं तो ये दीवार से चिपक जाते हैं, जो भी उसे सहारा मिलता है उसे चिपक जाते हैं, उसे जा कर के सिर्फ जकड़ लेते हैं और फिर वो आराम से किसी भी उसे सहारे की ज़रूरत नहीं होती, वो प्लेन दीवार में भी वो चिप चिपक के और ग्रो कर जाते हैं। तो ये हम इस ये जो दिख रहा है ये मैकेनिकल सपोर्ट के लिए, और ये हमारा क्या है, ये भी एडवेंटिशियस रूट है जो कि क्लाइंबिंग रूट कहलाता है, यानी कि ये क्लाइंब करने के काम में आता है, यानी कि ये ऊपर दीवार पे ग्रो करने के काम में आता है इस प्लांट को, इससे इसलिए इसको बोलते हैं क्लाइंबिंग रूट। ये हमारे पास जो है ये है क्लाइंबिंग रूट। कुछ क्लाइंबिंग रूट्स में जो होते हैं वो जो रूट्स होते हैं <clears throat> वो दीवार के क्रैक्स के अंदर भी अंदर चले जाते हैं, पेनेट्रेट कर लेते हैं क्रैक्स के अंदर। दीवार में जो क्रैक होते हैं कभी-कभी वो क्या करते हैं, वो उस दीवार के क्रैक के अंदर चले जाते हैं और दीवार को कस के पकड़ लेते हैं और उसके बाद फिर ग्रो करते हैं। तो इस तरह से ये हमारा जो क्या हो गया मैकेनिकल सपोर्ट के लिए क्लाइंबिंग रूट। नेक्स्ट है क्लिंगिंग रूट। ये बेसिकली एपिफाइटिक प्लांट्स में पाया जाता है। अब आप सोचोगे कि ये एपिफाइटिक प्लांट क्या होता है। एपिफाइटिक प्लांट्स वैसे प्लांट्स जो होते हैं जिसके जड़ जो होते हैं वो हवा में लहराते रहते हैं, this is called epiphytic plants, ठीक है। और ये किसी भी तरह की लकड़ी या किसी भी चीज़ पे होते, मिट्टी में भी होते हैं या लकड़ी वगैरह में भी हो जाते हैं, किसी भी किसी भी तरह के पुरानी लकड़ियों पे ये ग्रो कर जाते हैं। और इसके जो कुछ प्लांट्स जो कुछ जो होते हैं वो उस जगह को कस के पकड़ लेते हैं, तो ये क्लिंगिंग रूट कहलाते हैं। जैसे कि ये जो छोटे छोटे जड़ आपको मैं दिखा रही हूँ यहाँ पे, ये क्लिंगिंग रूट्स हैं, जो कि ये ये जो लॉग दिख रहा है, ये जो लकड़ी का लॉग दिख रहा है, इसके अंदर वो पेनिट्रेट करके प्लांट को बहुत ही अच्छे से फिक्स कर देते हैं। और उसके बाद ये जो नेक्स्ट रूट दिख रहा है, ये हवा में ही लहराते रहते हैं, हवा में ये दिखते हैं, ज़मीन के अंदर नहीं होते, ये हवा में ही होते हैं। और इस जो इन्वायरमेंट में जो हमारे पास जो हमारे पास जो अवेलेबल होता है, जितने भी न्यूट्रिशंस जो भी हमारे पास अवेलेबल होता है, उसको एब्जॉर्ब करके प्लांट को न्यूट्रिशन देते हैं। तो ये हमारा जो जो जिस तरह के रूट्स जो प्लांट को फिक्स करने के काम में आता है, वो कहलाता है क्लिंगिंग रूट। वो क्या कहलाता है? क्लिंगिंग रूट। क्यों? और ये एपिफाइटिक रूट कहलाता है, जो कि बेसिकली ये ज़मीन के अंदर नहीं होता, ये बाहर ही रहता है। तो इसलिए इस तरह के प्लांट को एपिफाइटिक प्लांट भी कहा जाता है। और जो आ, मैंने बताया कि ये जो यहाँ दिख रहा है, ये है क्लिंगिंग रूट और ये है एपिफाइटिक रूट। और इसका जो एग्जाम्पल है ये आपको मिल जाएगा, इस तरह के रूट्स आपको मिलेंगे ऑर्किड्स प्लांट में, इस तरह के रूट्स मिलेंगे आपको ऑर्किड्स के प्लांट में। इसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो होता है वैंडा रॉक्सबर्गी। और इस तरह से आप देखिए कि हमारे पास कितने तरह के रूट्स पाए जाते हैं Adventitiousroot में, और भी सारे मॉडिफिकेशंस होते हैं जो कि आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। अब आप जब भी कभी बाहर निकलो तो ज़रा प्लांट्स और रूट्स पे ध्यान देना कि किसके रूट्स किसकी तरह दिख रहे हैं और किसका क्या एग्जाम्पल्स हो सकता है। तो जब भी बाहर निकलो थोड़ा पेड़ पौधे पे ध्यान देना और देखना कि किस तरह के रूट्स आपको दिख सक, दिख सक, दिख पा रहे हैं। हम्म, ओके, तो जिस तरह मैंने अभी देखा कि आपको मैंने बताया मैकेनिकल सपोर्ट के लिए, फर्स्ट मैंने बताया आपको प्रॉप रूट, फिर स्टिल्ट रूट, फिर उसके बाद नेक्स्ट था climbing root and then clinging root. Hope आपको पसंद आया होगा और समझ में भी आएगा। अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो प्लीज़ आप कमेंट में या कोई भी चीज़ें आपको या ईमेल से किसी भी तरह से आप हमारे बता सकते हैं। Please like the video, share the video and subscribe it also. Okay then, bye, have a great day.